बॉलिवुड में ऐसे कई पाकिस्तानी सितारे हैं जो बॉलिवुड में डेब्यू कर चुके हैं और कुछ हिंदी सिनेमा में कदम रखने की तैयारी कर रहे हैं इन्ही मेंसे एक पाकिस्तानी अदाकारा सबा कमर भी है हाल ही में खबर आई है कि सबा जल्द ही बॉलिवड में नजर आ सकती है लेकिन फिल हाल वो अपने डेब्यू को लेकर नहीं बलकि अपने एक इंटरव्यू को लेकर चर्चा का विशे बन गई है इन दनों सबा का एक विडियो खूब वाइरल हो रहा है जिसमें वो एक टॉक शो में दिखाई दे रही है इसमें शो की होस्त सबा को कुछ बॉलिवड अभी नेताओं की तस्वीरें दिखाती है और इसे देखकर सबा को कारण बताते हुए इन सितारों के साथ फिल्म में काम करने से इनकार करना है सबसे पहले सबा को रितिक रौशन की तस्वीर दिखाई गई उन्होंने रितिक को ये बोलकर ठुकरा दिया कि वो उनके टाइप के नहीं है और वो दो बच्छों के बाप है जब उन्हें इमरान हाश्मी की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने ये कहते हुए मना कर दिया कि उन्हें मूँ का कैंसर नहीं करवाना इसके बाद जब सबा को सल्मान खान की तस्वीर दिखाई गई तो उन्होंने ये कहते हुए कान पकड़ लिए कि सल्लू भाई से तो बहुत डर लगता है बहुत चिछोरे हैं ये, इनके पास कोई भी स्टाइल नहीं है, वो कुछ भी अपना ही डांस निकाल लेते हैं खेर, अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चट पटी नियूस देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेजार खबरों के साथ, बाई बाई